ऑयली स्कैल्प की वजह से क्या आपको आपका सर दूसरे दिन धोना पड़ता है या फिर उसकी वजह से आप कहीं बाहर नहीं जा पाते, अपने बाल खुले नहीं रख पाते? आपको ज़्यादातर चोटी बनाकर रखना होता है और लोगों को लगता है कि आपने काफ़ी सारा ऑयल लगा रखा है। तो इसी के लिए आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये ड्राई शैम्पू की वीडियो। इसे लगाने के बाद आपको आपका सर बार बार धोने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे लगाकर बाहर जा सकते हो और आपका जो ऑयल है वो बिल्कुल गायब हो जाएगा इस शैम्पू को लगाने के बाद में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है बेबी पाउडर। आप कोई भी कंपनी का, कोई भी ब्रांड का बेबी पाउडर ले सकते हो। यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप बेबी पाउडर लिया है। आप कम क्वांटिटी में बनाकर इसे चेक भी कर सकते हो। इसके बाद में आपको लेना है कोकोआ पाउडर तीन से चार चम्मच। ये कोकोआ पाउडर ज़्यादातर बेकरी में यूज़ होता है बिस्किट्स और केक बनाने के लिए। ये आपको किसी भी कन्फेक्शनरी शॉप पर ईजिली मिल जाएगा। इन दोनों को आपको काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लेना है जब तक कि ये एक पाउडर की फॉर्म में नहीं आ जाता। मतलब लगना नहीं चाहिए कि इसके अंदर कुछ है, बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। तो यहाँ पर मैंने इन दोनों को काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हो काफ़ी अच्छे से ये दोनों मिक्स हो गए हैं। पता ही नहीं चल रहा है कि इसमें मैंने कुछ मिलाया है। एक लौता पाउडर बनकर तैयार हो गया है। तो बस इसी से कहते हैं ड्राई शैम्पू। इस शैम्पू को आपको फिल कर लेना है किसी नमक की इस तरीके की बॉटल में, जिसमें इस तरीके के छेद हों, जिससे आपको लगाने में आसानी रहेगी। तो मेरे पास ये बॉटल खाली पड़ी थी जिसे मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है। अब इस शैम्पू को मैं इसके अंदर स्टोर करके रख लूँगी। इस ड्राई शैम्पू को आप आराम से महीनों तक स्टोर करके रख सकते हो, ये ख़राब नहीं होता। बस इसको थोड़ा आपको ड्राई प्लेस पे रखना है, गीला नहीं होने देना है इसको बिल्कुल भी। तो अभी मैंने इसको स्टोर कर लिया है अच्छे से, आप देख सकते हो। अब मैं आपको बताऊंगी कि इसे आपको इस्तेमाल कैसे करना है, अपने बालों में यूज़ कैसे करना है। आप बाल धोते हैं और दूसरे दिन ही अगर आपके बालों में ऑयल आ जाता है, आपका स्कैल्प ऑयली हो जाता है, जिससे ऐसा लगता है कि आपने हेयर वॉश नहीं किया, तो आपको क्या करना है, आपको अपने उन्हीं ऑयली स्कैल्प में इस तरीके से पार्टीशंस करते हुए इसको इस तरीके से स्प्रेड करना है और अच्छे से फैला देना है, जैसे कि मैं वीडियो में देख सकते हो। मेरा स्कैल्प ऑयली नहीं है, बस मैं आपको एक एग्जाम्पल के तौर पर दिखा रही हूँ कि आपको इस तरीके से यूज़ करना है। ऐसा करने से ये शैम्पू आपके बालों का और जो आपका स्कैल्प है उसका ऑयल अब्जॉर्ब कर लेगा, आपके बालों में एक वॉल्यूम और बाउंस देगा, आपको काफ़ी अच्छा फील होगा जब आप इससे एक बार ट्राई करोगे तब। और ये साथ ही आपके बालों में बिल्कुल मालूम नहीं पड़ेगा। स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि अरे मेरा स्कैल्प जो है वाइट वाइट लग रहा है, लेकिन जब आप इसे कॉम्ब कर दोगे तो बिल्कुल भी पता ही नहीं चलेगा कि आपने कुछ लगाया है और साथ ही आपका जो ऑयल है वो भी गायब हो जाएगा। तो आप लोग भी एक बार ये ड्राई शैम्पू ट्राई करके देखो, काफ़ी अच्छा है, आपको पसंद आएगा। और हाँ, अब आपको बार बार हेयर वॉश करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि ड्राई शैम्पू वही काम करेगा जो आपका शैम्पू काम करेगा। तो अगर आपको ये पसंद आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you and bye bye.